आज हम ब्रेड की बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी शेयर करने वाले हैं, जो breakfast में आप इसको बना सकते हैं, टिफ़िन या लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बहुत ही इंस्टेंट बनकर तैयार होती है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके लिया है। इसको एक हमने बोल में डालना है। यहाँ पे हमने ग्रेट की हुई गाजर ली है। सब्जियाँ आप इसमें अपनी पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो नहीं पसंद है उसको स्किप कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डाल देते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग यानी हाफ छोटी चम्मच के जितना इसमें नमक डाल देना है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। कुटी हुई लाल मिर्ची डालेंगे आधा छोटा चम्मच के जितना। आप इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच ऑर्गेनो डालेंगे जो कि बहुत ही बढ़िया फ्लेवर लाता है, तो इसका इस्तेमाल कीजिएगा। और यहाँ पे हमने मेयोनीज़ लिया हुआ है जो कि बहुत ही बढ़िया से टेस्ट आता है। तो ये चम्मच काफ़ी बड़े साइज़ का है, मीडियम साइज़ के चम्मच से ये तीन से चार चम्मच मेयोनीज़ होगी। तो अब इसे अच्छे से हम मिला देते हैं। तो अभी इसमें हमने टमाटर नहीं ऐड किया है, जो कि हम अभी बाद में टमाटर भी ऐड करेंगे इसमें। तो इसको हमने अच्छे से मिला लेना है। और ये देखिए एक चम्मच के जितना मेयोनीज़ हम इसमें और ऐड कर देते हैं, क्योंकि मेयोनीज़ डालने से क्या होता है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। तो इसमें आपको और भी कुछ डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है, इतना अच्छा इसका फ्लेवर आता है। तो ये देखिए टमाटर भी हमने डाल दिया है और अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देते हैं। आप चाहें तो आप इसमें थोड़े से कॉर्न का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप इसमें अगर आलू डालना चाहते हैं तो एकदम छोटे-छोटे उबले हुए आलूओं को कट करके डाल सकते हैं। तो ये हमारी फीलिंग तो अच्छे से तैयार हो चुकी है, जो कि बहुत ही टेस्टी लग रही है ना। तो कॉर्न अगर होता है ना तो वो भी मैं इसमें ज़रूर डालती, लेकिन मेरे पास अभी नहीं था। और यहाँ पे हमने वाइट ब्रेड लिया हुआ है, जिसके हमने जो किनारे हैं वो हमने कट करके हटा दिए हैं। तो ये देखिए इस तरीके की मार्केट में ब्रेड मिलती भी है, आप इसकी जगह ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो। और यहाँ पे जो हमने मेन लेना है ना वो है ये धनिया मिर्ची और लहसुन की चटनी। तो इसको हमने अच्छे से पीस लिया हुआ है, तो इसमें हमने कुछ और नहीं डाला है, सिर्फ धनिया की पत्ती है, लहसुन है और हरी मिर्ची है। तो आप इसमें टोमेटो सॉस या केचप भी लगा सकते हैं, लेकिन हम इसमें सिर्फ ये हरी चटनी ही लगाने वाले हैं, जो कि इससे बहुत ही टेस्टी फ्लेवर आता है। और घर की बनी हुई चटनी है वो तो आप जानते ही हैं कितनी ज़्यादा ये टेस्टी होती ही है, है ना। तो बस इस चटनी को अच्छे से ब्रेड पर हमें लगा देना है। फिर जो हमने ये वेज वाली मेयोनीज़ डालकर तैयार की हुई है फीलिंग, ये इसमें अच्छे से हम भर देते हैं। तो इसकी कमी तो हमें बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि ये हमें थोड़ा सा ज़्यादा ही भरना है। अगर आप इसमें स्टफिंग काफ़ी ज़्यादा रखेंगे तो ये खाने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इवन इसे अच्छे से हमें फैला लेना है चारों तरफ, ये देखिए।
तो अब हमें दूसरी ब्रेड लेनी है और उसके ऊपर ना हमें ये जो है बटर लगा देना है। आप इसमें देसी घी भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए बटर इस तरीके से हमने लगा दिया है। तो इस हिस्से को हमें नीचे की तरफ कर देना है। जो बटर हमने लगाया है ना उसको नीचे की तरफ हमने रख दिया है। अब ये ऊपर की तरफ भी इसमें हम बटर लगा देते हैं। तो और उसके बाद बटर जब आप इसको लगाकर अच्छे से सेकेंगे ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसको इतना ज़्यादा आसान है इसको बनाना, ना तो आपको इसके लिए किसी मोल्ड की ज़रूरत है, आप इसको ईज़िली तवे पर बना सकते हैं क्योंकि इसको हम तवे पर ही बनाने वाले हैं। तो अब इसमें थोड़ा सा हमने बटर डाल दिया है तवे पर और ये बस बटर को हल्का सा मेल्ट होने देना है, फिर ब्रेड को हम रख देते हैं क्योंकि ब्रेड के नीचे की साइड हमने नहीं लगाया हुआ था ना बटर। तो ये देखिए अब इसको हम लगा देते हैं इस तरीके से और बस ये कुछ ही मिनट इसको हम ऐसे रहने देंगे। और जब ये नीचे से अच्छे से सिक जाएगी ना, थोड़ा सा कलर इसका गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब इसको हम पलट देंगे। और आप देखिएगा कि कितने अच्छे से ये बनकर तैयार होगी हमारी ये सैंडविच। तो ये लीजिए आप इसका कलर देख सकते हैं, लग रहा ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो देखा आपने कितने आसानी से ये बन गई है ना। तो अच्छे से इसको हमें दबा दबा कर दोनों तरफ से सेंक लेना है और बहुत ज़्यादा इसे हमें डार्क ब्राउन नहीं करना है। तो ये देखिए तो लग रहा है ना बहुत ज़्यादा आसान और टेस्टी कितनी है ये तो आप जानते ही होंगे, है ना। तो देखा आपने ना तो इसमें आपको कोई सैंडविच मेकर की ज़रूरत है ना तो आपको कोई मोल्ड लेने की ज़रूरत है। आप इसको ईज़िली तवे पर बना सकते हैं अगर आपके पास कोई मेकर या मोल्ड नहीं है तो भी बहुत ही अच्छे से ये बन जाता है। ये देखिए कोई स्टफिंग बाहर भी नहीं निकली है और कितने अच्छे से ये सिका हुआ है वो तो आप देख ही सकते हैं। तो सेम इसी तरीके से सारी ब्रेड को हम अच्छे से भर कर और दोनों साइड से ऐसे पलटते हुए काफ़ी क्रिस्पी होने तक इसको हम सेंक लेते हैं। तो आप इसको देसी घी में सेंकें, बटर में सेंकें, दोनों में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। अगर आप भी सुबह चाय के साथ कुछ लेना पसंद करते हैं, जैसे कि नमकीन है या बिस्किट है, तो उसको छोड़िए और आप ये, ये वाली सैंडविच एक बार चाय के साथ खाकर तो देखिए, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो बच्चों के आप इसको टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बड़ों को भी बहुत ही पसंद आता है। और इसमें बहुत सारी सब्जियों का इस्तेमाल करके आप बनाएंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा ये हेल्दी भी हो जाता है। तो आपने देखा ना कि बनाने में कितना आसान है, इसमें आपको कोई भी ऐसा नहीं है कि सैंडविच मेकर नहीं है तो हम इसे बना नहीं सकते हैं। ईज़िली हमने इसको सिंपल ही तवे पर बनाया है, जो कि आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये सुंदर लग रहा है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए इसको हम कट कर लेते हैं। काफ़ी अच्छा लग रहा है देख कर ना, खाने में बहुत ही मस्त लगता है ये देखिए। और हरी चटनी तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है इसमें। तो I hope आपको आज का ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और अगर ट्राई करने के बाद आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं ना तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही बने बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और इस तरीके की और भी रेसिपी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप देख सकते हैं जाकर।